गर्मियाँ आ गई हैं और गर्मियों में lauki ki sabji खाना तो मतलब बनता ही है, क्योंकि गर्मियों में ही ये सब चीज़ें आती हैं। और अगर रोज़-रोज़ एक जैसी सब्ज़ी बनाते हैं लौकी की तो बड़े भी नहीं खा सकते और बच्चे तो मतलब खा ही नहीं पाते हैं। तो इसलिए इस नॉर्मल सी लौकी को बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने थोड़ी सी इसको डिफरेंट स्टाइल में इसको बनाया है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं किस तरीके से हमने इसे बनाया है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ली है एक लौकी। तो ये दो तीन दिन हो गए थे मुझे लाए हुए, इसलिए हल्की सी ये पीछे से श्रिंक हो गई, लेकिन बहुत कच्ची वाली लौकी है, लाइक अच्छी और अच्छी कंडीशन में है वैसे। <laughs> तो बस इसको हम छील लेंगे और ग्रेट कर लेंगे। ग्रेट करने के बाद इसकी रेसिपी बनाएंगे। तो यहाँ पे अच्छे से इसको ग्रेट कर लेंगे इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, इस जो कसी हुई लौकी है उसको लेंगे एक बड़े बाउल में और फिर इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो ये लौकी मैं इसमें ले लूँगी पूरी, और आप चाहें तो कम भी बना सकते हो, मतलब अपने जितना आपको चाहिए ना उस क्वांटिटी के हिसाब से बना सकते हो। और इसमें डालेंगे हम एक कप बेसन और इसके साथ ही कुछ मसाले जैसे अजवाइन, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर और नमक। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे देखिए जो इनो पाउडर आता है सेचे, वो आधा लिया है और ये मैंने दही इसमें यूज़ किया है। और इन सबको मिला के हम एक बहुत मतलब बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है आपको, बहुत ज़्यादा लिक्विड में भी नहीं करना है, इस तरीके का एक बैटर तैयार कर लेना है। अब हम क्या करेंगे, एक प्लेट को मैंने ग्रीस कर लिया है। ये मेरा पुराना फ्राइंग पैन है जिसको मैं हमेशा ढोकला बनाने के यूज़ में लेती हूँ, उसी को मैंने लिया है और अच्छे से इसमें तेल लगा लिया। अब ये सारा जो बैटर हमने बनाया है ये इसमें डाल देंगे और उसके बाद इसको हल्का सा टैप करेंगे ताकि बबल्स निकल जाएं और हमें इसे स्टीम करना है। पहले हम इसे स्टीम करेंगे अच्छे से, उसके बाद इसकी रेसिपी बनाएंगे। तो ये मेरे स्टीमर में मैंने इसको प्लेस कर दिया है। स्टीमर ऑलरेडी मैंने रख दिया है गर्म होने के लिए पानी को, और बस उसमें ये चढ़ा दूंगी मैं और इसको सात से आठ मिनट तक हम स्टीम कर लेंगे। और अब क्या करेंगे, चेक कर लेंगे एक बार इसमें कि भाई पका है कि नहीं। तो उसके लिए हम एक चाकू लेंगे और देखेंगे तो ये अच्छे से क्लीन निकल आया, मतलब एकदम सही है। तो अभी इसको हम डिमोल्ड करेंगे, तो उसके लिए इस तरीके से किनारे से काट लेंगे और इसको पलट देंगे और ये आसानी से निकल आएगा क्योंकि हमने इसमें ऑयल यूज़ किया था। और इस तरीके से हम इसको फिर कट करेंगे। जिस तरीके की भी आप शेप देना चाहो, जैसे पीसेस आप बनाना चाहो वैसे इसको काट सकते हो। मैं यहाँ पे थोड़ा सा डायमंड शेप में इसको काट रही हूँ, आप स्क्वायर भी काट सकते हो, आपकी मर्ज़ी है। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको काट लिया और ये काफ़ी मतलब फ्लफ़ी से बनकर तैयार हुए हैं क्योंकि हमने इसमें इनो डाला था, दही डाला था। अब हम क्या करेंगे, इन सारे बाइट्स को हम तेल में फ्राई करेंगे। आप बिना तेल में फ्राई करे भी बना सकते हो अगर आप कम तेल यूज़ करना चाहते हो तो, क्योंकि गर्मी में काफ़ी लोग कम ऑयल यूज़ करते हैं तो इसलिए आप इसको डायरेक्ट भी यूज़ सब्ज़ी में यूज़ कर सकते हो। मैं इनको हल्का सा फ्राई कर रही हूँ, उससे थोड़ा अच्छा सा इसमें और भी अच्छा टेस्ट आ जाता है। और बच्चों को तो इनफैक्ट सही बताऊँ तो ये ऐसे ही पसंद आते हैं, <laughs> सब्ज़ी की भी ज़रूरत नहीं होती। वो अर्नव तो इनफैक्ट उसने इतना खाया है इसे, मम्मा फिर बनाना आप ऐसे, मतलब हमें हमारे लिए तो ऐसे ही बनाकर छोड़ दो। तो बस इनको अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कितना प्यारा इस पर कलर आया है। और इसी तरीके से हम सारे जितने भी बाइट्स हमने बनाए हैं वो फ्राई कर लेंगे और निकाल लेंगे। हल्का सा ऑयल ये सोक करते हैं बट वो सब्जी में जाकर फिर बैलेंस हो जाता है। तो जो लेफ़्ट ओवर ऑयल था उसी में मैंने थोड़ा सा ज़ीरा और हींग डाला है और अभी इसमें डाल देंगे हम ये कटे हुए प्याज और इनको सौटे करना है हमें। तो बारीक बारीक प्याज हमने काटे हैं, हल्का सा इनको चला देंगे। और देख, आप देख सकते हो थोड़ा सा ना तेल में, क्योंकि बेसन और सब था इसलिए थोड़ा सा तेल में आ, काला वो हो गया है, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपके टेस्ट में, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो आप सेम ऑयल ही यूज़ कर सकते हो। अभी मैंने डाल दिया था इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट और ये भी मैं अच्छे से पका लूँगी। अभी मैं डालूँगी इसमें ब्लांच किए हुए टमाटर। तो टमाटर को मैंने हल्का सा बॉईल किया है, उसका छिलका निकाल कर फिर उसको काट लिया है। उससे क्या होगा ना, ये बहुत ही अच्छे से मैश हो जाएंगे सब्जी में। अब हम करेंगे क्या करेंगे, एक बड़े बाउल में लिया है मैंने दही, इसमें डालूंगी मैं गरम मसाला, साथ ही एक चम्मच मैंने बेसन लिया है, उससे हमारी जो ग्रेवी है बहुत अच्छी बनेगी। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर और धनिया पाउडर। लाल मिर्च मैं यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ कर रही हूँ, उससे कलर बहुत ही अच्छा आता है और दही से हमारी जो ग्रेवी है बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो हल्की सी उसमें खटास होगी और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो इस तरीके से आप इसको बना सकते हो। अच्छे से इन सबको मिक्स कर देंगे और देखिए एकदम अच्छे से ग्रेवी I mean paste ये बनकर तैयार है। और टमाटर को भूनने के बाद हम ये दही वाला पेस्ट इसमें डाल देंगे और अच्छे से चलाएंगे, क्योंकि ये दही है तो फटने का डर रहता है। तो जब तक इसमें बॉयल नहीं आ जाता हम इसको चलाते हुए पकाएंगे। उसके बाद इसको कम से कम पाँच सात मिनट के लिए हम और इसको पकाएंगे। तो ये देखिए कलर बहुत ही प्यारा आया है हमारी सब्जी का। तो अब मैंने इसमें डाल दिया है पानी। जितना हमको ग्रेवी बनानी है उतना पानी डालेंगे। उसके बाद हम थोड़ा नमक यूज़ करेंगे इसमें, क्योंकि पहले नमक मैंने नहीं डाला था, तो जितना मतलब ग्रेवी है उस हिसाब से मैं नमक डाल रही हूँ। हल्का इसको पका लेंगे।
तो बहुत ही टेस्टी सी हमारी ग्रेवी बनकर तैयार हो रही है। यकीन मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है इस तरीके से आप बनाओगे तो। जब ग्रेवी में अच्छे से उबाल आ जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे ये हमारे बाइट्स जो हमने बनाए थे और फिर इसको थोड़ा सा और हम पका लेंगे ताकि जो लौकी के बाइट्स हैं वो अच्छे से ग्रेवी सोक कर लें अपने अंदर और ये एकदम सब्जी में मिक्स हो जाएं। तो सब्ज़ी पकने के बाद हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया और ये बिल्कुल तैयार हो जाएगी। आप देख सकते हैं कितनी टेम्पटिंग, कितनी अच्छी लग रही है और लौकी को एक नया रूप मिला है यहाँ पे। तो लौकी अब खाने से आप कतराएंगे नहीं। और चलिए फटाफट से इसको सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए लग रही है ना एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल हमारी करी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई है। तो ज़रूर इसको ट्राई करें और मुझे बताएं आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी डालूँ आप तक पहुँच जाए। Thank you for watching my video. Bye bye. गर्मियों के मौसम की जान होती है लौकी। लौकी मतलब एकदम गर्मियों में यही सब्जी दिखती है हर जगह। तो और बच्चे ना इसको खाना बिल्कुल पसंद नहीं करते। जब भी लौकी घर में आती है उनका मुंह ही चिढ़ता है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी रेसिपी जो बच्चे क्या बड़े क्या सब लोग इतना चाव से खाएंगे ये नाश्ता और सब बहुत इंजॉय करेंगे और हमेशा लौकी खाना चाहेंगे। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक लौकी मैंने ले ली है, कच्ची है ये, मतलब ज़्यादा बीज नहीं है। अगर आपके पास ज़्यादा बीज वाली है तो जब आप इसको ग्रेट करो तब बीज हटा देना और बस इसको इस तरीके से काट लेंगे और फिर छिलका जो है इसका हटा देंगे। आप चाहो तो छिलका रख सकते हो, ऐसा नहीं है कि आप छिलका हटाओ ही, बट बाकी आप छिलका रख कर भी इसको बना सकते हो। मैं हटा रही हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा ना ऐसे मुझे थोड़ा काला काला सा लग रहा था, तो मुझे लगा बच्चों को शायद थोड़ा अच्छा ना लगे, इसलिए मैंने छिलका हटा दिया है। अब क्या करेंगे, इसको ग्रेट कर लेंगे। तो जो भी ग्रेटर आपके पास है वैसे उससे आप कर सकते हो, फूड प्रोसेसर से कर सकते हो, कैसे भी आप इसको ग्रेट कर लो और फिर इसको यूज़ करेंगे। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है ये रेसिपी। कभी भी आप बनाकर खा सकते हो, नाश्ते में, डिनर में, लंच में, कभी भी आप इसको बनाओ। और ये देखिए लौकी जो है हमारी पूरी ग्रेट हो चुकी है। तो अभी हम क्या करेंगे, लेंगे एक कढ़ाई और इसमें ये लौकी डाल देंगे और इसको हल्का सा पका लेंगे, जिससे क्या होगा ना, जो इसका एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाएगा। तो जब हम ये नाश्ता बनाएंगे ना तो अ, क्या होगा ना कि जो अ, डो हम बनाएंगे वो अ, पानी नहीं छोड़ेगा, मतलब लौकी का जो पानी है वो हम यहीं पे रिड्यूस कर देंगे, तो जो हम डो प्रिपेयर करेंगे वो पानी नहीं छोड़ेगा। तो ये देखिए मॉइस्चर सारा निकल गया, इसको ठंडा कर लेंगे। अब एक बड़े बॉल में लेंगे हम दो कप गेहूं का आटा, इसके साथ ही एक कप लेंगे हम बेसन और एक कप चावल का आटा। तो आप चाहें तो आ, कोई भी आटा यूज़ कर सकते हैं इसमें, आ, जो भी आपके पास अवेलेबल है।
उसी तरीके का आटा इसमें डाल सकते हो, फ्लेवर बहुत ही अच्छा ही आएगा। और यहाँ पे देखिए मैंने डाली है कसूरी मेथी, साथ ही करी पत्ते चॉप किए हुए बारीक बारीक। एक हरी मिर्च मैंने बारीक बारीक काट ली थी, इसके साथ ही मैं डालूँगी तिल। तो क्वांटिटी मैंने स्क्रीन पे रख लिख दी है, आप उसमें देख सकते हो। और अभी मैं डालूँगी इसमें हल्दी पाउडर, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, लाल मिर्च का पाउडर और नमक। और आप चाहो तो इसमें गरम मसाला या कोई भी अपने पसंद के मसाले ऐड कर सकते हो। मतलब आप जितना चाहो इसको फ्लेवर दे सकते हो, आप अपने अकॉर्डिंग चाहो तो प्याज लहसुन भी इसमें ऐड कर सकते हो। मैंने प्याज लहसुन यहाँ पे यूज़ नहीं किया है, बट अगर आपको पसंद है तो आप यूज़ कर सकते हो। अभी हमने ये लौकी इसमें डाल दी है और इसका जो एक डो प्रिपेयर कर लेंगे। तो सारी लौकी को हम पहले इसमें मिक्स कर देंगे ताकि हमें पता चले कि हमें कितना पानी की इसमें ज़रूरत है। तो पहले लौकी को अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे, फिर थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें डाल के एक टाइट सा डो तैयार कर लेंगे। बहुत स्मूथ नहीं, क्योंकि हो सकता है कि बाद में जो लौकी है वो पानी छोड़े। हालांकि हमने पूरा इसका रिड्यूस कर दिया था पानी, बट फिर भी सब्जियां जो हैं वो अपना पानी छोड़ती ही हैं, कितना भी उसको आप इस तरीके से कर लो। अभी हम क्या करेंगे, छोटी सी एक लोई लेंगे, इस तरीके से तोड़ लेंगे और फिर सूखा आटा लगा के इसका एक बड़ा सा थाली पीठ बना लेंगे। तो basically we are making thali peeth. और आप चाहो तो इसको पराठा, थेपला कुछ भी नाम दे सकते हो। और बस इसको इस तरीके से बना लेंगे। तो किनारे मैं ऐसे इसके चपटे कर रही हूँ ताकि थोड़े से जो किनारे हैं वो प्रॉपर तरीके से आए। हालांकि जो ग्रेटेड लौकी है ना, इसलिए थोड़ा सा उस वो निकल सकती है बाहर, उसके जो रेशे हैं वो <laughs> बाहर आ सकते हैं, इसलिए किनारे थोड़े बिगड़ सकते हैं। बट आप उसको हाथ से थोड़ा कर दो, या फिर कोई भी ढक्कन होता है ना बड़ा सा, जैसे कोई डब्बे का ढक्कन होता है, उससे अगर आप प्रॉपर ही गोल काटना चाहते हो तो आप उससे गोल बना सकते हो इसको। और जितना आप मोटा या पतला इसको बनाना चाहते हो उतना मोटा और पतला इसको बेल। तो ये देखिए हमारी जो थाली पीठ है वो बिल्कुल तैयार है। अभी इसको सेक लेंगे। तो यहाँ पे तवा मैंने गरम कर लिया और इस पर मैं डाल दूँगी ये। और दोनों तरफ से ही हम तेल, घी जो भी आप लगाना चाहो वो लगाएंगे और फिर सेक लेंगे। तो एकदम है ना कि भाई मतलब कोई भी जो गर्मियों की सब्जियां हैं वो आप डालकर इसमें बना सकते हो। बस करेला मत डालना, बच्चे करेला नहीं खा पाएंगे। बाकी <laughs> जो भी आप उनको खिलाना चाहो इस तरीके से खिलाओगे तो बच्चे बहुत ही चाव करके खाते हैं ऐसी चीज़ें। और सब्जियां भी हो जाएंगी और बच्चों के लिए नया नाश्ता भी हो जाएगा। तो आप भी खुश और बच्चे भी खुश। तो बस इसको इस तरीके से प्रेस करते हुए मैं बना लूँगी, तो ताकि क्या होगा ना, किनारे बहुत क्रिस्पी क्रिस्पी से बनेंगे इसके और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट सी बनेगी क्योंकि इसमें लौकी है उस वजह से ये सॉफ्ट हो जाएगी। और ये देखिए कितना सुंदर इसका कलर आया है, बहुत ही अच्छे से बनकर हमारी थाली पीठ तैयार हुई है। और इसी तरीके से हम सारे जो पराठे, थाली पीठ, थेपले जो भी बोलो आप, वो तैयार कर लेंगे। ये देखिए है ना एकदम सुंदर सा। चलिए फटाफट से सारे ऐसे ही बना लेते हैं और फिर इसको सर्व करते हैं। तो ये मैंने बना लिए तीन और अभी इसको मैंने सर्व किया था बूंदी के रायते के साथ। और ये देखिए आराम से टूट रहा है, किनारे एकदम क्रिस्पी सी, अंदर एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट हमारी थाली पीठ बनकर तैयार हुई है। तो बस इसको मैंने बूंदी के रायते के साथ सर्व किया है। आप चाहो तो कोई भी चटनी, चुंदा, कोई भी अचार आप ले सकते हो और इसको एंजॉय कर सकते हो। तो ज़रूर इसको बनाओ और बच्चों के साथ, बड़ों के साथ, सबके साथ एंजॉय करो। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे फॉलो करो। Thank you for watching my video.